हेलो फ्रेंड्स जैस्वामी नरेंड आ वीडियो मा आपणे सिख्वाई जे रहिया छे सादो वर्तमन कार the simple present tense तो कार सिख्वा माटे basic सिख्वू जरूरी छे जेनू आपणे गया वीडियो माँ अभियास करियो तो आपणे basic ने त्यारे थोड़ू रिविजन करी लई है करता तो करता एटले अंग्रे जी मा केवे subject कया कया I, you, he, see, it, we, you, they त्यार बाद छे to be ना रूप to be ना रूप कया कया तो त्रोण मूल कार एना त्रोण कार ना to be ना रूप वर्तमानकाल, इजेमार, भूतकाल, वाजवेर, भविशेकाल, सैल्विल क्रियापद, क्रियापद एटले वर्ब कईक जे क्रिया थती होई, ते क्रिया एटले क्रियापद क्रियापद ने अंग्लिश मा केवाई वर्ब sing, cry, play, चार क्रियापद आवे वी वन, वी टू, वी थ्री, वी फॉर sing, sang, sung, singing cry, cried, cried, crying त्यार बाद आवे कर्म कर्म ने अंग्रेजी मा केवाई object जे काम थतू होई ते काम दाखला तरीके, राज, play, a cricket राज, cricket, रमे छे तो, a cricket, एहुं थियू कर्म पिनल, sings a song तो, गीत गाई छे, songs, एहुं थियू कर्म ख्यालावे क्यों विध्यर्थी मित्रों आव बेजिक छे आव बेजिक आवर तू होँशे तो, काल सिख्वा एकदम सरल छे औने सादो वर्तमान काल तमने आवडी जेस एक तो, एनो उप्योग औने बीजू छे एनी वाक्य रचना फोर्मुला आव बेज़ तू आवर तियसे और ले तमने एसी टका काल आवडी गो बाकी ना विश्ट तका तो, जे काल मा जे कई अमुक एक के बे लिटेना नियमों आउता होई एक ना उप्योग औने एक ना एनी वाक्य रचना तो, आपड़े आजे जोईए सादो वर्तमान काड जेने अंगरे जी मा कहवाई the simple present tense simple अटले सादो, present अटले वर्तमान अने tense अटले काड ख्यालावी क्यों विद्धियर्थि मीत्रो use अटले उप्योग कोई पन काल याद राखवा मेटे बे बबतो की दी एक नो उप्योग सादा वर्तमान काड नो उप्योग क्या रे थाए रोजीन दी अथवा टेववस थती क्रियावों रोजीन दी अथवा टेववस थती क्रियावों बोलवा माटे साधा वर्तमान कालनों उप्योग थाई रोजीन दे इतले केवी क्रियाओं दाखला तरीके हुँ दर्रोज भगवान ने पगे लागुँछु हुँ दर्रोज न्यूस पेपर वांचुछु हुँ खावचु हुँ पीवचु हुँ दर्रोज स्कुले जाऊचु हुँ दर्रोज गाडन मा रमूचु हुँ हम्मेशा साचु बोलुचु वगेरे वगेरे आवी बद्दी वाक्यरेचना बोलुआ माटे साधा वर्तमान कालनों उप्योग थाई बीजु आवाक्यरे अंग्रे जीमा बोलुआ माटे साधा वर्तमान कालनों उप्योग थाई बिजा गाणितिक सिध्धान तो छे ए बोलवा माटे पन साधा वर्त्मान काल नौ उपयोग थाई मतलब टूक मा साधा वर्त्मान काल नौ उपयोग क्या रे था यह उकोई तमने पूछे तो तमारे खाले टलूच बोलवानू के रोजिन दियत्वा टेव वस्थती क्रियाव दर्शाव माटे साधा वर्त्मान कालना उप्योग थाई आ एना हता उप्योगू होवे बिची बाबत आपने जोवानी छे फोर्मुला फोर्मुला एटले वाक्य रचना दरेक काल सिखवो होई तो एक काल आवडवा माटे एनी वाक्य रचना सिखवी जरूरी छे जो तमारी वाक्य रचना क्लियर हसे तो कालनू वाक्य बोलू तमारा माटे सरल रही से तो साधा वर्त्मान कालनी वाक्य रचनामा सोप्रथमावसे करता करता एटले subject I, you, he, see, eat, we, you तो एमाथी कोईपन करता एक त्यार बाद क्रिया पदनू मूल रूप प्लस कर्म कर्म अटले object जे काम थतू ओए ते काम अने वधाराना शब्दो वधाराना शब्दो अटले केवा शब्दो तो आपड़े जोईए वर्तमानकाल सुचक शब्दो वधाराना शब्दो डेली, दर्रोज, सम्टाइम्स केटलिक वखत, ओप्टन वारमवार, एवरी डे दर्रोज, सम्टाइम्स फरिथियायू, नेवर अडले कदी नई, एड़सेटरा आवधा शब्दो सादा वर्तमानकाल सुचक शब्दो शब्दो चे, दर्रोज, थती किरियायू सम्टाइम्स, केटलिक वखत थती किरियाऩ ओप्टन, वारमवर, थती किरिँ एवरी डे, एवरी डे मांपची पाछड प्रश्नार्थ वाक्य बनाववा माटे सहाईकारक क्रियापद तरीके डू के डजनो उप्योग थाई प्रश्नार्थ वाक्य माँ जो करता हीसी इट ऊँए तो तेनू प्रश्नार्थ वाक्य बनाव गाळा एक डू आवे नहीं फक्त दू डस थी एनू प्रिश्णार्थ वाक्या बने तो दू डस थी प्रिश्णार्थ वाक्या नी वाक्या रिश्णा जे बने नी वाक्या रिते चे दू अथ्वा डस एक करताने आधारे आवे दू आवे अथ्वा डस आवे डू डस प्लस करता करता है एटले के subject plus क्रिया पदनू मूलरूप एटले के v1 plus karma एटले के object plus वदाराना शब्द एटले के other words आ वाक्या रचना थाई non-wh question एटले के do does वाली wh वाली वाक्या रचना मा भूनी वाक्या रचना सवक्रत्थम जोई तो वू साथे क्या रे do के does आउतू न थी हू साथे हम्मे सा क्रिया पदनू एस के एस वालू रूप आवे प्लस कर्म प्लस वदाराना शब्दो प्लस प्रश्ना आर्थ चीन्ध आती वूनी वाक्या रचना जो आपड़े वे non-wh question what, when, why, where वाली वाक्या रचना जोई तो सोव प्रत्थम WH question आऊँछे what, when, why, where त्यार बाद एनी साथे do के does do के does ए आगणना करता ने आधार है खबर पड़े के हुँँए do लगाऊ के does लगाऊ प्लस करता, प्लस क्रिया पदनू मूल रूप विद्यार्थमित्र do के does साथे हम्मेशा क्रिया पदनू मूल रूप जावे क्रिया पदनू S के ES वाल रूप, ING वालू कोई पण रूप आवे नहीं एक उस्तु याद राखवानी जारे आपना WH question मा do does आउतु होई तो एनी साथे जे क्रिया पदोई, एनू फरज्यात मूल रूप जावे प्लस कर्म, प्लस वदाराना शब्दो, अने प्लस प्रिष्णाची नहाँ आपनी WH वाली वाक्यरत नहाँ थाई आपने WH वाक्यरत नहाँ समझवा माटे आपने एक्सरसाइज माँ वदारे ना विशे डीप माँ जोईशू हवे अमुक नियमों छे जोईए साधा वर्तमानकाड माँ ज्यारे करता E, C, E, T आवे त्यारे तेनी साथे फरज्यात क्रिया पदनू E, S, K, E, S वालू रूपज आवे दाखला तरीके रोहन क्रिकेट रमे छे तो रोहन प्लेइस क्रिकेट प्लेनी पाचळ E, S आवशे बिजू वाक्ये बोलू के हूँ क्रिकेट रमूछू तो हूँ क्रिकेट रमूछू तो I play cricket आई पच्छी क्रिया पदनू E, S, K, E, S वालू रूपज आवशे नई अटला हूँ एवू केवा मागूछू के जारे करता I, U, V धे आपेला होई तो एनी साथे S, K, E, S वालू रूपआवे नई अने जारे करता E, C, E ट आपेला होई तो एनी साथे फरज्यात विधान वाक्या, एफर्मेटिव वाक्या बोलवा माटे क्रिया पदनू E, S, K, E, S वालू रूपआवे अने बीजू के Do, Does साथे क्यारे क्रिया पदनू E, S, K, E, S वालू रूपआवतू नती जेना विशे आपड़े आगल डिप मा जोई सू जारे क्रिया पदनी पाच्छण नो अक्षर हमें तमने S के E, S वालू रूप गीतू तो S के E, S वालू रूप सिखवा माटे ना किटलाग नियमोचे क्या E, S आवे अने क्या E, S आवे तो जारे क्रिया पदनी पाच्छण नो अक्षर S, SS, SH, CH, X के O आवतो होई O थी सरूथतो होई तो तेनी पाच्छण ES लागे दाखला तरीके ब्रश तो ब्रश नी पाच्छण SH आईउ तो एमा तमारे ES लगावानू दाखला तरीके टच तो टच नी पाच्छण CH आईउ तो एमा तमारे ES लगावानू टच इस आने ब्रश इस ख्याल आईउ मतलब माँ क्रिया पदनी पाच्छण S, SS, CH, X, O आवतो होई तो एनी पाच्छण ES लागे बाकी बद्ध्या क्रिया पदमाँ ES लागे हवे बीजू के जे क्रिया पदनी पाच्छण व्यंजन प्लस Y आवतो होई व्यंजन प्लस Y तो Y ने दूर करी IES लागे फरीवार्थी व्यंजन प्लस Y आवतो होई तो Y ने दूर करी IES लागे दाखला तरीके क्राई क्राई एटले रडू आर ए व्यंजन के वाई, प्लस वाई थियू, तो वाई ने दूर करी नाखवानू, अने एनी जग्याई लखवानू, आई, ए, ए, स, बिजू छे फ्लाई, फ्लाई मा एल व्यंजन थियू, प्लस वाई थियू, तो वाई ने दूर करी ने करी नाखवानू, आई, ए, स, फ्ल प्लस वाई आवतु ओए, तो फक्त एस लगावानू, एस, आई, एस, कोई पन वस्तु लगावानी नई, फक्त एस लगावानू, दाखला तरीके प्ले, एस वर्थियो, प्लस वाई, अटले प्ले नू थाई जाई, प्ले इस, किटलाक उदाराण द्वर आपने साधो वर्थमन काल सीखिया, तेवो क्रिकेट रमे छे, तो तेवो क्रिकेट रमे छे, धे, प्ले, क्रिकेट, अवे, आनू आपने प्रिश्नार्थ वाक्य बनावू छे, नौन डबल यू एच क्वेश्चन, तेवो क्रिकेट रमे छे, शू तेवो क्रिकेट रमे छे, शू तेवो क्रिकेट रमे छे, प्रिश्नार्थ वाक्य बनावू होई, तो आपने किदू में, के साधा वर्थमन क प्रश्णार्थ वाक्य बनावा माटे, डू के डज सहाईकार क्रियापद नो उप्योग थाए, डू क्यारे लागे, डज क्यारे लागे, ज़ारे करता हिसी इट वही तो डज, अने वी यू धे, आई वही, तो डू, तो सवप्रथं सहाईकार क्रियापद रिके डू लागे से, डू पछी करता, करता हिट लेके धे, डू धे प्ले क्रिकेट, प्रश्णार चिन, डू साथे हम्मे सा क्रियापद नू मूल रूपज आवे, अनियम याद राखवान, डू साथे क्रियापद नू मूल रूपज आवे, हवे आपड़े डबल्यू एज क्रिकेट आपेलू छे, अने तमने एवी सुचना आपेली छे, के रेखांकी शब्दो वडे डबल्यू एज क्रिकेट नीचे अन्डल लाइन छे, अने ख्रिकेट नीचे अन्डल लाइन छे, तो ते प्ले क्रिकेट धे नीचे अन्डल लाइन छे, तमार वाक्या बनावानू के कोण क्रिकेट रमेचे, कोण एटले शू थाई, वू, तो पिला आपड़े वू लखी सू, अने वू साथे क्यारे डू के डर्ज आवे, नई, अने वू साथे फरज्यात क्रिया पदनू, एस के एस वाड़ो रूपज आवे, बराबर अई याँ बले प्ले लखे लूरी, पन वू वाड़े वाक्ये रचना बनावती हो खते, फरज्यात एस के एस वाड़ो रूपज लेगे, वू प्ले इस क्रिकेट, कौन क्रिकेट रमे छे, बीजी वाक्या अंडरलाइन वाड़ो वाक्या शब्द अचे, क्रिकेट, थे प्ले क्रिकेट, क्रिकेट नीचे अंडरलाइन चें, प्रेश्णात्वा क्या बनावानू छे के तेवो शूर में छे तेवो शूर में छे शूर अटले वाट तो आपने पहला वाट लखी सूँ अवे वाट साथे डू के डर्ज आऊ से तो वाट साथे हमारे डू लगाऊ के डर्ज लगाऊ ए सेना आधारे खबर पड़ से करता न पुल्ल्डरू, what do they play cricket? सोरी, आख cricket नहीं आवे what do they play? अटले शू रमे छे, तो यमाँ क्रिकेट आव़ू जोही हे ने, अटले what do they play cricket? क्या लाई वह धे वाढा वाक्यामाा हवे बीजू अवाक्य जोही हे, विराट कोहली दररोज्ज क्रिकेट रमे छे रोज रमवानी क्रिया साधो वर्त मनकाल, तो विराट कोहली त्रिजो पुरूस एक वचन ही केवाई, तो विराट कोहली प्लेईस, आनी साथे एस के एस वड़वाईव, विराट कोहली प्लेईस क्रिकेट डेईली, विराट कोहली दरोज क्रिकेट रमेच छे, अवे आपणे प्रिकेट निचे अंडल लाइना पेली छे औने क्रिकेट निचे अंडल लाइना पेली छे प्रिकेट निचे अंडल लाइना पेली छे औने क्रिकेट निचे अंडल लाइना पेली छे विराट कोहली दर्रोज शू रमे छे शू एटले सू थाई वाट हवे वाट साथे डू के डज लगावे सेना धारे खबर पड़े है करता ने आधारे करता कौन छे विराट कोहली विराट कोहली अटले ही केवाई पुरुष केवाई तो एनी साथे सू लागे है डज वाट डज करता छे विराट कोहली वाट डज विराट कोहली डू के डज साथे केवाई क्रियापद आवे है क्रियापद नू मुल्रू वाट डज विराट कोहली प्ले क्रिकेट पाछल डेली अवधार अनो शब्द वित्रो आ अपना थिया, डबल्यू एच क्वेस्चन अने, नजग डबल्यू एच क्वेस्चन, डू डशवृण बाक्यों अने डबल्यू एच बाक्यों। आध है आपड़ो साधो वर्तमान काल नों चाठ समझी लेएं I play cricket, हुँ cricket रमूँ छू You play cricket, तू cricket रमे छे He plays cricket, C plays cricket, it plays cricket तरहें गाई माटे बोलगू छे तो गाई cricket रमे छें बोली शकाई नई यह बोलाई के गाई घास खाई छे तो गाई माटे इट बोलाई, it, it's a grass ख्यालाई ओ, आई नू बहवचन थाई V अमे क्रिकेट रमिये छे, we play cricket तमे क्रिकेट रमो छो, you play cricket अने तेवो क्रिकेट रमे छे, they play cricket तो आचाठ माँ आपड़े उजोयू के जारे करता साधा वर्त्मान कालमा, he, c, e, टापेलू होई, त्यारे एनी साथे, as, k, e, s वालू रूप आवे बाकी बद्धा क्रियापद मां केवू रूप आवे, मूल रूप आवे, केवू रूप आवे, मूल रूप अन्ने साधा वर्त्मान कालमा, प्रेश्णार्थ वाक्य बनावा माटे जारे करता, he, c, e, टापेलू होई, त्यारे एनू प्रेश्णार्थ वाक्य डज थी बने, बाकी I, U, V, U, D एनू प्रेश्णार्थ वाक्य बनावोई, तो सेना थी बने, डू ख्याला है वो विद्यार्थी मित्रो, आ आतो आपनो साधा वर्त्मान काल, हवे आपडे वजारे एक्सरसाइज माटे, नेक्स्ट वीडियो माँ आपडे एक्सरसाइज जोईशू और रिविजन करीशू